बॉलिवुड कलाकारों ने बार बार साबित किया है कि वे नृत्य, संगीत और नाटक का पूरा धमाल पेश करके दर्शकों का मनोरंजन करने में सर्वश्रेष्ट हैं। उन में से अधिकांश ने अपने तरीके से चमक बिखेरी है। लेकिन कुछ ने खुद को केवल स्क्रीन पर दर्शकों का मनोरंजन करने तक ही सीमित नहीं रखा है। बॉलिवुड सितारों ने जिन कई नई चीजों में कदम रखा है उनमें से हम कुछ ऐसी हस्तियों पर नजर डालते हैं जिन्होंने लेखन में अपनी किस्मत आजमाई और वहां भी अपनी चाप छोड़ी। प्रियंका चोपडा इस लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं प्रियंका चोपडा की अनफिनिष्ट किताब की। सोनु सूद की I am no मसीहा भी इस लिस्ट में शामिल है। ट्विंकल खन्ना की किताब पजामा आर फॉर गिविंग भी आपको पसंद आएगी। ट्विंकल खन्ना की यह किताब मजेदार, कड़वी और ज्यानवर्धक बातों का मिश्रण है। यह उन लोगों के लिए एकदम सही किताब है जो कुछ हलका फुलका और दिल्चस्प पढ़ना चाहते हैं। कथानक अंशु नामक एक महिला के इर्द गिर्द घूमता है जो केरल के एक स्पा में अपने पूर्व पती से टकराती है। जहां भोजन राशन में मिलता है, सेक्स वर्जित है और भावनाएं केंद्रित हैं। कहानी कहने का धंग मजा किया है। नवाजुद्दीन सिद्धी की An Ordinary Life भी इस लिस्ट में शामिल है। भारत के एक छोटे से दूर दराज के शहर से दिल्ली आकर थियेटर में अपनी किस्मत आजमाने वाले एक युवक की यह किताब नवाजुद्दीन सिद्धी की के जीवन के हर पहलु को उजागर करती है। यह पुस्तक इस बात का खुलासा करती है कि गरीबी से अमीरी तक का उनका सफर कितना मुश्किल था और आपको प्रेरणा का सबक देती है। नसीरुद्दीन शाह भी इस लिस्ट में अपनी जगह बनाए हुए हैं। बहुमुखी प्रतिभा के धनी अभिनेता ने अपनी पुस्तक And Then One Day ए मेमोयर में एक लेखक के रूप में भी अपना हुनर दिखाया है। नसीरुद्दीन शाह के संस्मरण में एक अभिनेता और मेरट की छोटी गलियों से आने वाले एक व्यक्ति के रूप में उनकी यात्रा को दर्शाया गया है। यह संस्मरण 2018 में प्रकाशित हुआ था। आयुश्मान खुराना ने अपनी किताब Cracking the Code, My Journey to Bollywood में हिंदी सिनेमा में अपने करियर का खाका खींचा है। और यह बताने की कोशिश की है कि अगर कोई व्यक्ति शोबिज में बड़ा नाम कमाना चाहता है तो उसे कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए। उन्होंने अपनी पतनी ताहिरा कश्यब के साथ मिलकर यह किताब लिखी है। यह 2015 में प्रकाशित हुई थी। बीमारी को हराया